अस्सलामुअलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका स्वागत है CookinGO S.K में। आप सब कैसे हैं? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम बनाते हैं chiwda. ये chiwda बनता है poha से, जो हम पीला वाला poha बनाते हैं उसी से बनता है ये chiwda. जिसके लिए हम लेंगे ये है डेढ़ कप के करीब poha. इसको हम एक स्टेनर में डालकर इस तरीके से छान लेंगे ताकि जो इसमें बारीक ज़र्रात हैं वो निकल जाए और हमारा poha अच्छे से साफ़ हो जाए। फिर आप एक कढ़ाई में oil गरम कीजिए। ये एक लोहे की कढ़ाई थी, उसमें थोड़ा सा poha डालकर चेक कर लीजिए कि oil गरम हो चुका है। बस आप इतना ही oil गरम कीजिएगा, ज़्यादा मत गरम कीजिएगा, नहीं तो ये हमारे पोहे जल जाएंगे। और पोहे को हम स्टेनर में ही डालकर इस तरीके से फ्राई करेंगे ऊपर नीचे करके। फिर हम जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो इसके oil को ड्रेन करेंगे। हमें खूब अच्छे से इसके oil को ड्रेन करना है क्योंकि poha बहुत ज़्यादा oil को ऑब्जर्व कर लेता है। और कुछ इस तरीके से poha गिरेगा तो हम इस तरीके से इसको निकाल लेंगे ड्रेन करते टाइम oil को। फिर आप इसको एक टिश्यू पेपर पर निकाल लीजिए पोहे को, ताकि जो एक्स्ट्रा oil है वो भी निकल जाए, टिश्यू पेपर ऑब्जर्व कर ले। फिर हम इसी oil में, यानी यही सी स्टेनर में हम डाल देंगे peanut. इसको भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे। देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुका है peanut हमारा। आप अपने अकॉर्डिंग क्वांटिटी ले सकते हैं। इसको अच्छे से फ्राई करके इसके oil को भी हम ड्रेन कर लेंगे। इसको भी हम उसी पोहे की प्लेट में निकाल लेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे dry fruits. ये है काजू और बादाम जिसको मैंने बीच से काट लिया है। ड्राई फ्रूट बहुत जल्दी फ्राई होते हैं, फ्लेम को कम ही रख के फ्राई करिएगा। बस हमें इसे एक मिनट फ्राई करना है। बस ये फ्राई हो चुका है, इसको भी हम उसी प्लेट में निकाल लेंगे जिस तरीके से। फिर हम इस चिवड़े का khatta meetha टेस्ट लाने के लिए इसमें डाल देंगे किशमिश और ग्रेट किया हुआ ये सूखा नारियल है। इसे भी हमें सिर्फ एक मिनट करना है और चलाते हुए, क्योंकि बहुत जल्दी ये फ्राई हो जाता है ग्रेट किया हुआ नारियल और किशमिश। इस तरीके से इसके oil को ड्रेन कर लेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे रोस्टेड है ये चने की दाल, आप चना भी ले सकते हैं। उसके छिलके को निकाल कर रोस्टेड चने को, फिर उसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे oil में। ये जब अच्छे से फ्राई हो जाएगा फिर इसको भी हम वही प्लेट में निकालेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे दो मिर्ची जिसको मैंने बीच में से कट कर लिया है, और छः सात है कड़ी पत्ते, उसको भी हम फ्राई कर लेंगे। आप फ्रेश कड़ी पत्ते भी ले सकते हैं। इन सबको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस, इस चिवड़े की जो टेस्ट को एनहांस करता है वो है ये हमारा जो ग्रेट किया हुआ नारियल है। ये, ये इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। फिर हम इसे एक बाउल में डाल देंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे मसाले, जिसमें हम सबसे पहले डालेंगे शुगर। ये पिसी हुई शक्कर है, वन टेबल स्पून, इसको डालकर हम मिक्स करेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे ये है काला नमक, हाफ टी स्पून था ये, और वन फोर्थ टी स्पून है chaat masala. इतनी क्वांटिटी बराबर होती है इसके लिए, इतने मसाले बराबर है इतने चिवड़े के लिए। तो हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
इस तरीके से हमें इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये जो हमने जो मसाले डाले हैं वो हर जगह पे चले जाए। तैयार है हमारा chiwda. इंजॉय कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।